हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civildimensions चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपको शॉर्ट में इंफॉर्मेशन चाहिए जैसे डब्ल्यूपीसी बोर्ड क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टर रेट्स क्या है, AAC block versus red bricks या फिर ceramic tile versus vitrified tile, तो आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है red brick versus AAC block. AAC मतलब ऑटोक्लेव्ड एरेटेड कंक्रीट। दोस्तों, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि इन दोनों में से कौन सा बेहतर है। अक्सर आप अपना घर बनाते वक्त इस कंफ्यूजन में फंस जाते हैं कि brick यूज़ करें या फिर aac block यूज़ करें। तो चलिए इस वीडियो से आज आपकी ये कंफ्यूजन भी दूर करते हैं। इस वीडियो में हम फॉलोइंग पॉइंट्स कवर करेंगे, जैसे red brick और aac block में क्या अंतर है, इन दोनों में से ज़्यादा मजबूत कौन सा है या किसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, red bricks और aac block का यूज़ करने का क्या प्रोस है और क्या कॉन्स है, मतलब दोनों की अच्छाई और बुराई दोनों आपको बताएंगे। red brick और aac block को कहाँ यूज़ करना चाहिए, for example personal residential building में कौन सा यूज़ करना चाहिए और मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट में कौन सा यूज़ करना चाहिए। साथ ही आपको बताएंगे किन एरियाज में red bricks और aac block को यूज़ नहीं करना चाहिए। लास्ट में करेंगे दोनों का कॉस्ट कंपैरिजन और देंगे आपको कुछ यूजफुल टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं aac block क्या होता है। aac block की फुल फॉर्म है autoclaved aerated concrete. AAC block size में बड़े होते हैं और यह लाइट वेट भी होते हैं। aac block चार साइजेस में मार्केट में अवेलेबल हैं। पहला 625 एम एम लंबे, 200 एम एम ऊंचे और 100 एम एम चौड़े या फिर मोटे। दूसरा 625 एम एम लंबे, 200 एम एम ऊंचे और 150 एम एम चौड़े। तीसरा 625 एम एम लंबे, 200 एम एम ऊंचे और 200 एम एम चौड़े। चौथा 625 एम एम लंबे, 200 एम एम ऊंचे और 225 एम एम चौड़े। 100 एम एम चौड़े ब्लॉक को हम 4 इंच ब्लॉक के नाम से जानते हैं। 150 एम एम चौड़े ब्लॉक को हम 6 इंची ब्लॉक के नाम से जानते हैं। 200 एम एम चौड़े ब्लॉक को हम 8 इंची ब्लॉक के नाम से जानते हैं और 225 एम एम चौड़े ब्लॉक को हम 9 इंची ब्लॉक के नाम से जानते हैं। red brick की साइज़ की बात करें तो red brick एक ही साइज़ में आता है, 230 एम एम लंबे, 75 एम एम ऊंचे और 110 एम एम चौड़े। और यह तो आप जानते ही हैं, सिंगल ईंट की दीवार लगाई तो इसे 4 इंच की दीवार कहेंगे और डबल ईंट दीवार लगाई तो इसे 9 इंच की दीवार कहेंगे। चलिए अब वेट कंपैरिजन कर लेते हैं। एक 4 इंची ब्लॉक का वेट 10 से 11 किलो तक होता है। अगर हम सेम वॉल्यूम की brick का वेट करें तो उसमें करीब 7 brick लगेंगी, जिनका वेट करीब 25 केजी होगा, मतलब 2 गुने से भी ज़्यादा। हमने एक brick का वेट 3 किलो 650 ग्राम लिया है। सिमिलरली 6 इंच ब्लॉक का वेट 14 से 15 किलो के बीच होता है और यह 10 से 11 ईंट के बराबर है।
और यह 10 से 12 ईंट के बराबर होता है और ईंटों का वेट 35 से 40 किलो के बीच होगा। 8 इंच ब्लॉक का वेट 20 से 21 किलो के बीच होता है और यह 14 ईंटों के बराबर होता है और ईंटों का वेट होगा लगभग 50 किलो। 9 इंची ब्लॉक का वेट 24 से 25 किलो के बीच होता है और यह 16 ईंटों के बराबर होता है और ईंटों का वेट होगा लगभग 60 किलो। अब आप समझ ही गए होंगे brick का वेट ब्लॉक से लगभग दो गुने से भी ज़्यादा है। अगर हम brick की जगह ब्लॉक का यूज़ करें तो हमारे स्ट्रक्चर पर डेड लोड काफ़ी कम हो जाएगा। aac block एरेटेड यानी उसके अंदर वॉइड्स होते हैं तो यह पानी में नहीं डूबता, जबकि red bricks को अगर हम पानी में डालेंगे तो यह पूरी तरह पानी में डूब जाए। चलिए अब बात करते हैं कॉस्ट ऑफ लेबर वर्क की। अगर हम 10 बाय 10 फीट की वॉल कंस्ट्रक्ट करते हैं तो aac block पर एक मैसन और एक लेबर लगेगा, जिसका टोटल खर्च ग्यारह सौ रुपये आएगा। जबकि रेड ब्रिक वर्क पर एक मैसन और दो लेबर लगेंगी, जिसका टोटल खर्च सोलह सौ रुपये आएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि aac block को फिक्स करने में कम मैन पावर लगती है, जबकि ब्रिक वर्क में ज़्यादा। अगले पॉइंट्स में हम जॉइंट्स और वर्केबिलिटी की बात करेंगे। 10 बाय 10 फीट की 4 इंची वॉल में बहत्तर ब्लॉक लगेंगे, जबकि red brick 500 लग जाएंगी। इसी तरह ब्लॉक को फिक्स करने में 108 जॉइंट्स आएंगे और एक बैग रेडी मिक्स मोटार या फिर एडहेसिव लगेगा, जबकि 4 इंच brick वॉल में 600 जॉइंट आएंगे और दो बैग सीमेंट लग जाएगा। अब आप समझ ही गए होंगे ब्लॉक वर्क बहुत इजी और फास्ट है red brick के कंपैरिजन में। नेक्स्ट पॉइंट में हम कॉस्ट ऑफ मटेरियल की बात करेंगे। कॉस्ट ऑफ मटेरियल की बात करें तो 10 बाय 10 फीट की वॉल में ब्लॉक वर्क पर ब्लॉक लगेंगे बहत्तर, जिसका मार्केट प्राइस है पचास रुपये पर ब्लॉक, जो तीन हज़ार छः सौ रुपये आएगा। और एक बैग एडहेसिव लगेगा जो है छः सौ पचास रुपये का। टोटल मटेरियल खर्च आया चार हज़ार दो सौ पचास रुपये। और 10 बाय 10 फीट की brick वॉल में brick लगेंगी 520, सात रुपये की brick के हिसाब से brick पर खर्चा आया तीन हज़ार छः सौ चालीस रुपये। ढाई बैग सीमेंट लगेगा तीन सौ अस्सी रुपये पर बैग सीमेंट के हिसाब से नौ सौ पचास रुपये का खर्च आएगा। और कोर सैंड लगेगा पच्चीस फुट, पचास रुपये के हिसाब से सैंड पर खर्च आएगा बारह सौ पचास रुपये। टोटल मटेरियल पर खर्च आएगा पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये, मतलब ब्लॉक वर्क सस्ता पड़ेगा ब्रिक वर्क से। अगला पॉइंट, क्या हम ब्लॉक वर्क में कंसील्ड वायरिंग या फिर प्लम्बिंग कर सकते हैं?
तो दोस्तों, आप aac block को ईजिली कट कर सकते हैं और अपनी वायरिंग, कंड्यूट पाइप्स और प्लम्बिंग पाइप्स को कंसील कर सकते हैं, जबकि red bricks की कटिंग बहुत ही हार्ड होती है और कभी-कभी bricks भी डैमेज हो जाती हैं। चलिए अब ड्राई डेंसिटी की बात कर लेते हैं। एक फर्स्ट क्लास ब्लॉक की ड्राई डेंसिटी 650 से 750 केजी पर मीटर क्यूब होती है और brick की ड्राई डेंसिटी 1600 से 1720 किलो पर मीटर क्यूब होती है। इससे आप समझ सकते हैं aac block की डेंसिटी bricks से बहुत कम है, जिससे स्ट्रक्चर पर डेड लोड बहुत ही कम हो जाता है। अगर एक brick की बात करें तो साढ़े तीन किलो की होती है, जबकि एक ब्लॉक जो सात brick के बराबर है वह 10 से 11 किलो का ही होता है। अब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात कर लेते हैं। एक अच्छे क्वालिटी के ब्लॉक की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 5 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर होती है और अच्छी क्वालिटी brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 7 से 8 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होती है। मतलब brick ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ब्लॉक से। पर इसमें समझने वाली बात यह है कि ब्लॉक मशीन मेड है, जिस कारण से सभी ब्लॉक एक समान एक स्ट्रेंथ के होते हैं, पर bricks हाथों से बनाई और भट्टी में पकाई जाती है, जिस कारण से सभी brick की स्ट्रेंथ एक समान नहीं होती। और दूसरा यह है कि ज़्यादातर construction में सेकंड क्लास brick का यूज़ होता है, जिनकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 4 से 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होती है, जो ब्लॉक की स्ट्रेंथ से कम होती है। इसलिए दोनों के बीच में सिलेक्शन बहुत ध्यान से करें। वाटर अब्जॉर्प्शन रेशियो की बात करें तो ब्लॉक का वाटर अब्जॉर्प्शन रेशियो 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके वेट की तुलना में brick का वाटर अब्जॉर्प्शन रेशियो 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए उसकी वेट की तुलना में। अब फायर रेजिस्टेंस देख लेते हैं। ब्लॉक 4 घंटे तक आग को पकड़ने से रोक सकता है और brick 2 घंटे तक। थर्मल कंडक्टिविटी की बात करें तो ब्लॉक वर्क 5% तक ठंडे होते हैं brick वर्क से, मतलब रूम टेम्परेचर 5% तक ठंडा रहेगा। अब आपके कुछ सवालों का जवाब देते हैं। क्या पर्सनल रेजिडेंशियल बिल्डिंग में ब्लॉक का यूज़ कर सकते हैं? इसका जवाब है हाँ, कर सकते हैं, अगर बिल्डिंग का डिज़ाइन सिविल इंजीनियर द्वारा किया गया है और स्ट्रक्चर एक फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है, मतलब कॉलम, बीम और स्लैब का प्रॉपर डिज़ाइन किया गया है। अगर बिल्डिंग का डिज़ाइन किसी इंजीनियर ने नहीं किया और building semi load bearing structure है तो ब्लॉक का यूज़ बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ब्लॉक को लोड बेयरिंग के लिए नहीं बनाया गया, इसे लाइट वेट बनाया गया है ताकि बिल्डिंग पर डेड लोड कम हो, जो कि सिर्फ पार्टीशन के लिए रिकमेंड है। सेमी लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर से मतलब है जिन बिल्डिंग का brick वर्क और कॉलम साथ साथ में बनाया जाता है और छत ईंटों की दीवार कॉलम और बीम पर रेस्ट करती हैं, जैसे कॉलोनीज में घर बनते हैं।
अगर building multi storey residential building है तो ब्लॉक वर्क का यूज़ बेझिझक कर सकते हैं। यह brick की तुलना में बिल्डिंग के डेड लोड को कम कर देगा। नेक्स्ट, क्या ब्लॉक को फाउंडेशन और प्लिंथ लेवल तक यूज़ कर सकते हैं? इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। रीज़न यही है कि AAC block लोड बेयरिंग के लिए नहीं बनाए गए, यहाँ आप सिर्फ red brick का ही यूज़ करें। नेक्स्ट इज red brick और AAC block को यूज़ करने से क्या प्रोस एंड कॉन्स है, मतलब इनकी अच्छाई और बुराई। Red brick eco friendly product नहीं है क्योंकि इसे मिट्टी और क्ले को पकाकर बनाया जाता है। भट्टी में कोयले और लकड़ी का इस्तेमाल होता है। AAC Block एक इको फ्रेंडली प्रोडक्ट है। इसमें सीमेंट, fly ash, लाइम आदि के मिक्सचर से तैयार किया जाता है, जिसे बड़े-बड़े मैकेनिकल फर्नेसेस में पकाया जाता है। इससे कोई हार्मफुल गैसेस भी नहीं निकलती। ब्लॉक कॉस्ट इफेक्टिव है और बहुत तेज़ी से काम को ख़त्म किया जा सकता है। brick वर्क की construction में बहुत अधिक समय लगता है और महंगा भी पड़ता है। brick वर्क की स्ट्रेंथ अच्छी होती है और क्रैक देखने को नहीं मिलते। वहीं दूसरी तरफ ब्लॉक वर्क में आसानी से क्रैक डेवलप हो जाते हैं अगर हर तीन फुट और सात फुट हाइट पर कंक्रीट बैंड नहीं डाला तो। ब्लॉक वर्क में कंक्रीट बैंड डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह कंक्रीट बैंड वॉल को क्रैक होने से तो बचाता ही है, साथ में क्रैक को बढ़ने से भी रोकता है। मान लीजिए किसी कारण से अगर वॉल में क्रैक आने भी लगे तो आरसीसी बैंड के कारण पूरी वॉल क्रैक होने से बच जाती है, इसलिए आरसीसी बैंड जरूर डलवाएं। क्रैक आने के बहुत से कारण हो सकते हैं, इसकी सेपरेट वीडियो हम इस चैनल पर ज़रूर अपलोड करेंगे। ब्लॉक वर्क पर प्लास्टर कई बार सही से नहीं चिपकता, जिससे कई बार वायर मैश, जिसे हम मुर्गा जाली भी कहते हैं, उसका इस्तेमाल करना पड़ता है। brick वॉल पर कील और स्क्रू की पकड़ बहुत मजबूत होती है, वहीं दूसरी तरफ ब्लॉक वॉल पर कील और स्क्रू अच्छे से टाइट नहीं होते। भारी फर्नीचर का आठ पीसेस दीवार पर नहीं टांग सकते। अब कुछ यूजफुल टिप्स। दोस्तों, साइट पर सबसे ज़रूरी होता है इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स को याद रखना किसी भी इंजीनियर के लिए। अब जान लेते हैं मशीनरी के लिए IS code क्या कहता है। जो हमारी लोड बेयरिंग वॉल्स होती हैं उसकी मिनिमम इंटरनल वॉल्स की थिकनेस डेढ़ सौ एम एम होनी चाहिए और एक्सटर्नल वॉल की थिकनेस 200 एम एम होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स की। जो हमारी नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स होती हैं उनकी मिनिमम इंटरनल वॉल की थिकनेस 100 एम एम होनी चाहिए और एक्सटर्नल वॉल की थिकनेस डेढ़ सौ एम एम होनी चाहिए। होप अब आपके सारे सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Civil Dimensions.